नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में दोस्तों नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी के तहत दोस्तों वैकेंसी है, जिसमें कुक का पोस्ट है, एमटीएस का पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट का पोस्ट है, बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों। मेस हेल्पर है, लिफ्ट ऑपरेटर है, तो दसवीं बारहवीं और ग्रेजुएशन स्तर पर वैकेंसी है, ठीक है। और आईटीआई जो बच्चे के उनके लिए भी वैकेंसी होने वाली है। तो संपूर्ण डिटेल्स हम आपको बताते हैं, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, भर सकता है, सिलेबस का क्या होने वाला है, यानी सरल भाषा में सारा कुछ आपको जानकारी देते हैं। चलिए देखिए दोस्तों, सबसे पहले तीन सौ अट्ठासी पोस्ट पर ये वैकेंसी निकल के आ रही है, अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट की बात करें तो दस मार्च तक आपका फॉर्म भरा जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म भरना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया है, वहां से ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। देखिए अगर आप ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो आपका एक हज़ार फी लगेगा जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का। बाकी एस सी, एस टी और महिला कैंडिडेट हैं तो छः सौ रुपये आपका फी लगेगा, ठीक है। अठारह से चालीस साल एज मांग रहा है, ओबीसी का तीन साल का छूट, ठीक है। और दोस्तों एस सी एस टी का पाँच साल के एज में छूट है, तो अच्छा खासा एज है, एज में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। क्वालिफिकेशन जैसे मैंने बताया टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसी है, ठीक है। तो ये दोस्तों है। चलिए अब दोस्तों देखिए किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी है वो मैं बताता हूँ। उससे पहले दोस्तों अक्सर आप लोग मुझसे पूछते हो ना, सर इतना जल्दी आप वैकेंसी का अपडेट कहाँ से पता करते हो, कहाँ से जानकारी आपको मिलती है। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा गूगल पर सिंपली जाना है और सर्च करना है दोस्तों सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम, जो पहला वेबसाइट दिखेगा ना वहां आपको ओपन करना है। यहाँ से आप लेटेस्ट वैकेंसी का अपडेट देख सकते हो, कौन सी वैकेंसी आई हुई है, यहाँ से फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों किसका आंसर की जारी किया गया है, किसका रिजल्ट जारी किया गया है, किसका एडमिट कार्ड जारी किया गया है, यानी जो वैकेंसी आती है उसका ए टू जेड आपको जानकारी मिलेगा। सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम आपको सिंपली गूगल पर सर्च करना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देखिए पहला जो पोस्ट है ना जूनियर असिस्टेंट का पोस्ट है, पोस्ट है एक सौ छह पोस्ट पे ये वैकेंसी है सबसे ज्यादा। इसके लिए आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, साथ में आपका टाइपिंग भी होगा। टाइपिंग होगा अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हैं, ठीक है, तो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट। हिंदी में अगर आप टाइपिंग करना चाहते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा थर्टी वर्ड पर मिनट। ध्यान रखिएगा, ग्रेजुएशन चाहे आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी से भी किया हुआ है स्नातक, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अगला है दोस्तों M T S multitasking staff seventy nine post, ठीक है, सेवेंटी नाइन पोस्ट पर वैकेंसी है। मात्र इसके लिए क्वालिफिकेशन दसवीं पास है, तो इसके लिए कोई एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन की जरूरत है नहीं। एमटीएस पोस्ट सबसे मस्त है, इसमें अप्लाई कीजिए, दसवीं पास पर वैकेंसी है, ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं कहूंगा आप इस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो असिस्टेंट के लिए तो है ही ग्रेजुएशन अगर आपके पास है। अगला है दोस्तों मेस हेल्पर का, ये क्या होता है वो समझा देता हूँ। देखिए मेस हेल्पर होता है दोस्तों, आपको पता है ना मेस होता है, मेस में हेल्पिंग करने का काम, मेस मतलब जहाँ खाना वगैरह बनता है ना वहां पर, ठीक है। फोर्टी नाइन पोस्ट है, दसवीं के साथ तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। तीन साल का एक्सपीरियंस के आपका मांग रहा है, दसवीं पास प्लस में एक्सपीरियंस, आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो भर सकते हो। स्टेनोग्राफर का बाईस पोस्ट है, ग्रेजुएशन शॉर्ट आप प्लस में आपका स्टेनोग्राफी का टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपका यहाँ पर इंजीनियरिंग अटेंडेंट का बाईस पोस्ट है, आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। कुक का दोस्तों उन्नीस पोस्ट पे वैकेंसी है, दसवीं आईटीआई और तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, क्लियर है। तो आज जो बच्चा कुक में अप्लाई करेगा दसवीं आईटीआई और तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, दसवीं के साथ आईटीआई और तीन साल का एक्सपीरियंस यानी कुक का सर्टिफिकेट, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इसके अलावा वर्क असिस्टेंट का सोलह पोस्ट, आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा सेक्शन सेक्शन ऑफिसर का है आठ पोस्ट, सीनियर ऑफिसर का आपका आठ पोस्ट, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट का आठ पोस्ट। इसके अलावा बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों, मैं स्क्रीन पर आपको बता देता हूँ।
ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया, यहाँ पर कुछ हायर क्वालिफिकेशन मांग रहा था वो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपकी इच्छा हो तो इसमें भी भर सकते हो। जैसे डिप्टी आपका रजिस्ट्रार है, इसमें मात्र दो पोस्ट है, लेवल ए की वैकेंसी है, ये फॉर्म भरोगे ना तो पंद्रह सौ रुपये आपको जनरल वाले बच्चों को लग जाएगा, ठीक है। और पचास साल मैक्सिमम एज लिमिट है, ठीक है। दो दो पोस्ट है इसलिए मैंने बोर्ड पर नहीं बताया, ठीक है। असिस्टेंट रजिस्ट्रार का तीन पोस्ट है। देखिए पब्लिक आपका रिलेशन ऑफिसर का एक पोस्ट है, बाकी सबका तो हमने ऑलरेडी आपको बता रखा है। चलो यहाँ पर बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों, देखिए यहाँ पर हो आपका आ, ये हो गया प्राइवेट सिक्योरिटी का है एक पोस्ट, पर्सनल असिस्टेंट पीए का छः पोस्ट पे है। ये दोस्तों अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। जो ग्रुप ए जैसे यहाँ पर लिखा है ना ग्रुप बी और ग्रुप सी, इसके लिए तो एक है जैसे बोर्ड पे मैंने पैसा बता दिया कितना लगेगा, बाकी दोस्तों ग्रुप ए के लिए पंद्रह सौ रुपये जनरल वालों को है, ठीक है। तो बहुत सारा पोस्ट है, आप लोग खुद भी देख सकते हो, एक एक दो दो पोस्ट पे। इसके अलावा दोस्तों जो हमने नहीं बताया वो आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पर देखो वर्क असिस्टेंट, इसमें दोस्तों आपका वायरमैन का आठ पोस्ट है, उसके बाद वायरमैन टेलीफोन का दो है, कारपेंटर का पाँच पोस्ट है और मेसन का एक पोस्ट है, ठीक है। इसमें टोटल मिलाकर आपका सोलह पोस्ट हो गया, तो इसमें जरूर अप्लाई करना चाहिए दोस्तों आप लोगों को, ठीक है। देखिए इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखो खलासी का दोस्तों नौ पोस्ट है और दोस्तों खलासी इलेक्ट्रिकल का तेरह पोस्ट है, कुल मिलाकर बाईस पोस्ट है, ग्रुप सी के तहत वैकेंसी है, तो कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत होने वाले नहीं है, इसको आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। तो ये नीचे देखिए बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों वैकेंसी है, खुद भी आप लोग देख सकते हो, कुछ कुल मिलाकर दो सौ अट्ठासी पोस्ट पे है। अब देखिए जो क्वालिफिकेशन था ना तो वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे खलासी वाला पोस्ट है उसके लिए जाना जरूरी है क्योंकि बहुत सारे बच्चे खलासी पोस्ट के लिए भी अप्लाई करेंगे, ठीक है। देखो दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन दिया गया है, यहाँ पर आप लोग भी देख सकते हो ना खलासी का, तो यहाँ पर आपका आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए विद मिनिमम दो साल का आपका ड्यूरेशन का रिलेटेड ट्रेड, यानी दोस्तों इलेक्ट्रीशियंस है, वायरमैन, फिटर या टर्नर, वेल्डर या मैसन, इसमें से कोई भी क्षेत्र में आपने आईटीआई किया है, जो बच्चे इलेक्ट्रीशियन से बहुत सारे बच्चे करते हैं और फिटर से करते हैं, ठीक है। तो ये पोस्ट आपके लिए होने वाला दोस्तों, जरूर इसमें अप्लाई कर सकते हो आप लोग, ठीक है। कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से करना है। साथ में दोस्तों आपका दो साल दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए विद गवर्नमेंट, आपका जो कॉन्ट्रैक्टर होता है ना उसका दो साल का कोई भी प्राइवेट लिमिटेड आपका कंपनी में, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आपका क्वालिफिकेशन है।
बहुत सारा पोस्ट है, सारा कुछ का हमने आपको बता दिया, अलग अलग क्वालिफिकेशन सबके लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन भी है, ठीक है। तो ये सब आपको जो पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए, अगर आप लोग पूछते हो ना तो सर किस पोस्ट के लिए हम अप्लाई करो, आप कुछ बता दो। देखो अगर आपके पास दोस्तों ग्रेजुएशन आपने कर रखा है तो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मतलब बेहतरीन पोस्ट की बात करें ना तो 106 पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा, ठीक है, सहायक पोस्ट होता है। बाकी एमटीएस के लिए आपको अप्लाई कर सकते हो सबसे, अगर बात करो ना क्योंकि 10वीं पास पे और बच्चे इसी में अप्लाई करेंगे क्योंकि 79 पोस्ट है, ठीक है। मेस हेल्पर के लिए भी अच्छा खासा बच्चा अप्लाई करने वाला है, ठीक है। आपका जॉब लोकेशन भी बता देते हैं, ये जेएनयू कहाँ पे है, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट है, उसके बाद स्किल और ट्रेड टेस्ट। स्किल टेस्ट किसको कहते हैं, टाइपिंग को, ठीक है। ट्रेड टेस्ट किसको कहते हैं, आप मान के चलो कुक में अप्लाई कर दिया तो भैया आपको खाना बनाने की जानकारी होनी चाहिए ना, तो खाना आपको बनवाता नहीं है, आपको चॉपिंग करवाएगा, प्याज कटाने का कोई एक काम दे देगा, या दोस्तों आपको पूछ देगा रोटी बेलने को भी दे सकता है, ठीक है। भैया रोटी आपको गोल, या तो रोटी आपको बेल के गोल करना है या तो आटा गूंदना है, ये कोई एक कोई एक दो काम देता है, वही होता है ट्रेड टेस्ट में आपसे पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, ठीक है। अब सिलेबस देखिएगा, ठीक है। सिलेबस क्या है ना, जैसे कि सिलेबस में दोस्तों किसी किसी में एक एग्जाम है, किसी में दो भी एग्जाम है, तो मेन जो था मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगर सबसे पहले बात करें ना, जीके से 30 क्वेश्चन पूछेगा, रीजनिंग से 35 क्वेश्चन, मैथ से भी दोस्तों आपका 35 क्वेश्चन, हिंदी इंग्लिश या हिंदी से दो में कोई एक करना है, 30 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन, ठीक है। और कंप्यूटर से 20 क्वेश्चन। एक क्वेश्चन दोस्तों दो दो नंबर का है, जैसे जीके का एक क्वेश्चन 2 नंबर का है तो कितना मार्क्स हो जाएगा, 60 मार्क्स हो जाएगा। वैसे ही दोस्तों 35 में 200 गुना कीजिएगा 70, ये भी 70, बाकी ये दोस्तों 60 हो जाएगा, बाकी ये 40 हो जाएगा। सबको जोड़ोगे ना तो 150 क्वेश्चन होता है, ठीक है। 150 क्वेश्चन 300 मार्क्स, क्योंकि एक क्वेश्चन 2 नंबर का है, ठीक है। तो 150 क्वेश्चन 300 मार्क्स, 1/4 निगेटिव, ठीक है। अब देखो जो नोटिफिकेशन जारी किया गया ना उसमें टाइमिंग वगैरह कुछ नहीं लिखा गया, ठीक है। निगेटिव मार्किंग भी नहीं था, लेकिन हमें पता था तो हमने बता दिया। तो टाइमिंग जहां तक मुझे लगता है कम से कम दोस्तों आपका 2 घंटा मिलना चाहिए। 2 घंटा अगर, हाँ 2 घंटा 150 क्वेश्चन है तो 2 घंटा आपका समय मिलने का उम्मीद है, ठीक है। लेकिन ये कंफर्म नहीं है, लेकिन ज़्यादातर चांस है बाद में स्पष्ट हो जाएगा, जैसे ही आपका कुछ दिन होता है तो एक सिलेबस का आ जाएगा, हम आपको अपडेट दे देंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ठीक है। ये दोस्तों आपका सिलेबस रहने वाला है, ठीक है। अब देखो दोस्तों आप लोग पूछते हो ना, जैसे कि बहुत सारे बच्चों का क्वेरी आता है, क्या सर ये जो जॉब है क्या फेक तो नहीं है? तो ये 100% ओरिजिनल, ओरिजिनल कहने का मतलब क्या सरकारी जॉब है, ठीक है। ये आपका दोस्तों 100% सही जॉब है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ऑफिशियल जॉब है, ठीक है। जेएनयू के साइट पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, ठीक है। चलो तो ये दोस्तों आपको मैंने बता दिया, आपको अप्लाई करना है, आपको एमटीएस पोस्ट के लिए सबसे मस्त मस्त पोस्ट की बात करें तो जूनियर असिस्टेंट में हो गया, तो ये सब पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो आप लोग, ठीक है। चलिए दोस्तों कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। और दोस्तों फुल नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं ना तो टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, वो एक बार जरूर आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैं कहूँगा, ठीक है, ताकि आपको कोई भी अगर जानकारी अधूरी लगे तो फुल नोटिफिकेशन टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। मान के चलो आप लोग इसके लिए दोस्तों देखिए कुछ कुछ पोस्ट है ना उसमें पंद्रह सौ रुपये भी अप्लाई फी था, ठीक है, वो ग्रुप ए पोस्ट के लिए था, ठीक है, जिसमें दो चार पोस्ट था तो हमने बोर्ड पे नहीं लिखा है, हमने आपको स्क्रीन पे बताया, ठीक है, उसके लिए पंद्रह सौ फी लगेगा। तो यही तो दोस्तों जानकारी था, वो आप लोगों को नोटिफिकेशन पढ़ने से पता चल जाएगा। जो ज़्यादा बच्चा अप्लाई करता है उसी को हम पहले बताते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।